तो Cricket Chronicles with Chandresh में आप सबका स्वागत है और बात करना था आज वो चौथे टी ट्वेंटी मुकाबले के बारे में जो हुआ है भारत और जिम्बाब्वे के बीच में। क्या ज़बरदस्त जीत हासिल की आज भारत ने। दस विकेटों से भारत ने हरा दिया जिम्बाब्वे को। और बात करते हैं पहले जो बल्लेबाजी हुई उसमें जो है जिम्बाब्वे को आमंत्रित किया भारत के कप्तान शुभमन गिल ने। आज जो है तुषार देशपांडे ने डेब्यू किया अपना टी ट्वेंटी इंटरनेशनल डेब्यू किया आज उसने। और शुरुआत उतनी अच्छी नहीं रही भारत की, फील्डिंग थोड़ी मतलब बहुत ज़्यादा ऑर्डिनरी थी आज, पर उसके बाद जो वापसी की आज भारत ने आ, मुझे पसंद आया जिस तरह से वापसी की। और I think full credit to the to the to the bowlers. और थोड़ा स्कोर कार्ड पर भी नज़र डाल देते हैं। जिस तरह से पहले बल्लेबाजी की भारत ने, उसमें माफ़ कीजिए जिम्बाब्वे ने पहले बल्लेबाजी की, एक सौ बावन बनाया सात विकेटों के नुकसान पर। शुरुआत बहुत अच्छी हुई 63 रन्स की, पर उसके बाद ना कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि जिम्बाब्वे की पारी जो है पूरी तरह से पटरी से उतर गई और उसका पूरा पूरा श्रेय जाता है ये जो बीच में जो स्पेल डाला था शिवम दुबे और अभिषेक ना अभिषेक शर्मा ने, इन दोनों ने मिलकर जो स्पेल डाला था पांच ओवर में इकतीस रन देकर दो विकेट निकाला, वहीं पर मैच पूरी तरह से पलट गया। उन्होंने दो इंपॉर्टेंट विकेट निकाला और देखें यहाँ पर पहले मरुमनी को निकाला अभिषेक शर्मा ने और फिर दुबे ने निकाला मदवेरे को, और उसके बाद जो है पारी जो दोनों ओपनर्स थे उनको इन दोनों ने निकाला और they brought them down in two successive overs और वहीं पर मैच पूरी तरह से पलट गया। तब तक ऐसा लग रहा था कि जिम्बाब्वे थोड़ा आगे निकल रहा है, पर उसके बाद सिकंदर रजा ने पारी को संभालने की कोशिश की, कोई फ़ायदा नहीं हुआ और एंड में जो है बड़े आसानी से भारत ने उनको सिर्फ एक सौ बावन पर सात पर रोक दिया। और यहाँ पर देखे गेंदबाजी में खलील अहमद ने दो विकेट निकाले, बाकी सब ने एक एक विकेट निकाले। और जवाब में भारत के कप्तान शुभमन गिल जिन्होंने अट्ठावन बनाया, पर उसके साथ जो उनके साथ जो थे यशस्वी Jaiswal, ज़बरदस्त आतिशी पारी खेले उन्होंने, तिरानवे बनाया उन्होंने मात्र तिरपन गेंदों में दो छक्के मारे और तेरह चौके और सील कर दिया विक्ट्री को और सीरीज को। तो भारत ने सीरीज फिर एक बार अपने नाम कर लिया है एक सौ छप्पन बिना किसी नुकसान के, और उसी का नतीजा है कि भारत जो है ये सीरीज जीत चुका है। मुबारक हो सबको कि भारत ये सीरीज जीत चुका है। और तो ये बड़ी खबर है। और यशस्वी Jaiswal का जो की जो पारी थी एकदम बेहतरीन पारी थी, लाजवाब पारी थी, बहुत मज़ा आया देखते हुए। और उन्होंने बताया कि वो टी ट्वेंटी में इस वक्त जो है शुभमन गिल से आगे क्यों है, और उनका जो स्टाइल है टी ट्वेंटी Cricket का बिल्कुल आधुनिक मॉडर्न स्टाइल है, ज़बरदस्त। और खबर जो आ रही है वो है कि रिकी Ponting और दिल्ली कैपिटल्स ने जो अपना उनका जो रिश्ता था उसे तोड़ दिया है। सात सालों बाद रिकी पॉन्टिंग दिल्ली कैपिटल से हट चुके हैं और अब वो दिल्ली कैपिटल्स के हेड कोच नहीं रहेंगे। तो ये एक बहुत बड़ी खबर आ रही है और ये खबर जो है ज़रूर अब अटकलें लगाई जाएँगे कि रिकी पॉन्टिंग का जगह वहाँ पे हेड कोच कौन आएगा। वहीं पे कोलकाता में बहुत सारे वैकेंसीज होने वाले हैं क्योंकि गौतम गंभीर मेंटोर थे वहाँ पर, वो छोड़कर वो अब भारत के हेड कोच बन चुके हैं। वहाँ पे शायद असिस्टेंट कोचेस भी चले जाएँगे, दिल्ली कैपिटल्स में भी असिस्टेंट कोचेस चले जाएँगे। क्या दिल्ली कैपिटल्स में सौरव गांगुली बने होंगे वहाँ पर या जो है आ, कोई और आएगा? क्योंकि सौरव गांगुली वहाँ पर डायरेक्टर ऑफ Cricket है, क्या Sourav Ganguly director of cricket और हेड कोच होंगे? ये सब देखना पड़ेगा। बहुत ही ज़बरदस्त टाइम होगा। अगले साल मेगा ऑक्शन भी होगा। आ, दूसरे खबरों में झूलन गोस्वामी ट्रिनबागो नाइट राइडर्स की मेंटोर बन चुकी हैं और वेस्ट इंडीज के जो टेस्ट कप्तान है क्रेग ब्राथवेट, उन्होंने अपने लड़कों से कहा है कि जूझ के रहना, लड़ते रहना और बनते रहना, यहाँ पर लड़ाई करते रहना। भाई आपकी टीम तो पचास ओवर बल्लेबाजी नहीं कर पाती पूरे टेस्ट मैच में मिलाकर, आप क्या लड़ने की बात कर रहे हो? ये इस तरह से आप टेस्ट Cricket खेल रहे हो, मजाक बना के रखा हुआ आप लोगों ने टेस्ट Cricket का। वही चीज़ यहाँ पर इंग्लैंड ने भारत में आके मजाक बनाया हुआ था, वेस्ट इंडीज ने वहाँ पर बनाया हुआ है। बहुत ही ज़्यादा ऑर्डरी ऑर्डरी परफॉर्मेंस था वेस्ट इंडीज़ का। चले, मुझे तो लग रहा है जैसे कि वक्त आ चला है कि टेस्ट Cricket को लेकर कड़े फैसले लेने चाहिए। ये हम बिना मतलब के टेस्ट मैच खेलकर सबको टेस्ट स्टेटस देने का कोई मतलब नहीं है। आपका क्या मानना है इस वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन की बेल बजाइए और इसी तरह चैनल को सपोर्ट करते रहिए। Good bye for now.